अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ sugar free ladoo की recipe. Sugar free ladoo बनाने के लिए हमें खजूर की ज़रूरत पड़ेगी। कम से कम पच्चीस से तीस खजूर जो है वो आप रख लें और उनके बीज को निकाल करके अलग कर दें। अब एक मिक्सिंग जार में खजूर को डाल करके उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके एक थिक पेस्ट बना लें। लगभग दो सौ ग्राम ड्राई फ्रूट्स जो है वो आप अपने पसंद का ले लें, कोई सा भी ड्राई फ्रूट्स आप ले सकते हैं। और इनको काट करके चॉप करके थोड़ा सा घी ऐड करके इनको फ्राई करके रख लें अलग ठंडा होने के लिए। अब उसी सेम पैन में खजूर के पेस्ट को डाल दें और अच्छे से मिक्स करके उसको लगभग दस मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकाएं। दस मिनट के बाद जो है ये पेस्ट काफ़ी थिक हो जाता है और इस स्टेज में हमको और एक मिनट के लिए इसको अच्छे से पकाना है। और पकाने के बाद में इसमें कार्डमम पाउडर यानी कि इलायची के पाउडर को डालना है आधा टीस्पून। अब इसमें भुने हुए ड्राई फ्रूट्स को डाल देना है और अच्छे से मिक्स करके पकाना है। इन ड्राई फ्रूट्स को इन पेस्ट पेस्ट के साथ में हमको तब तक पकाना है जब तक कि ये पैन से अलग ना होने लगे। जब ये पैन से अलग होने लगेंगे तो आप समझ लीजिएगा कि ये जो है परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। और इस टाइम पे आप अपने फ्लेम को ऑफ कर दें और ठंडा होने के लिए पाँच मिनट के लिए इस पेस्ट को अलग बर्तन में निकाल के रख दें। याद रखिएगा आपको ये पेस्ट पूरा ठंडा नहीं करना है, थोड़ा ठंडा करना है। अब laddu बनाने के लिए अपने हाथों में घी लगा लें ताकि laddu आपके हाथ में चिपके नहीं। और laddu का शेप आप छोटा बड़ा अपने हिसाब से रख सकते हैं।
Laddu को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए आप इसकी कोटिंग जो है वो कोकोनट पाउडर के साथ कर सकते हैं। अब सेम प्रोसेस से जो है वो सारे laddu को आप बना लें। Laddu को बनाने के बाद में इसको सेट होने के लिए आप या तो फ्रिज में रख सकते हैं या फिर रूम टेम्परेचर में भी इसको रख सकते हैं ताकि ये परफेक्ट शेप ले ले और सेट हो जाए अच्छे से। अगर आप फ्रिज में रखते हैं तो कम से कम दो घंटे रखिए और अगर आप रूम टेम्परेचर पे रखते हैं तो कम से कम एक दिन रखिए। और ये laddu जो है खाने में बहुत ही यमी लगता है और काफ़ी हेल्दी होता है।